Welcome judiciary aspirant in Pahuja Law Academy. My name is Gyanendra Pandey. आज अपने सुप्रीम कोर्ट के लेटेस्ट केस के सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज एक और बेहद लेटेस्ट जजमेंट को हम देखेंगे जो 24 जुलाई 2024 का है। इस केस का नाम Shri Gurudatt marketing private limited versus Prithviraj Sayajirao Deshmukh and others का केस है। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने NIA act, negotiable instrument act की धारा 143 ए को इंटरप्रिटेट किया और यह अब निर्धारित किया कि धारा 143 ए जो अंतरिम प्रतिकर का प्रावधान करती है, यदि वह चेक जो बाउंस हो गया है धारा 138 में, उस चेक के बाउंस में यदि किसी कंपनी के प्राधिकृत अभिकर्ता के द्वारा वह चेक हस्ताक्षरित किया गया है तो वह प्राधिकृत हस्ताक्षरकर्ता अंतरिम प्रतिकर देने के लिए उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के माध्यम से कहा कि 143 ए की जो विधायिका की मंशा है जोड़ने की, वह यह है कि कंपनी को उत्तरदायी ठहराया जाए, भले ही उस चेक पर हस्ताक्षरकर्ता कंपनी द्वारा प्राधिकृत कोई व्यक्ति है, लेकिन वह उत्तरदायी नहीं है अंतरिम प्रतिकर देने के लिए, क्योंकि जैसा कि आप जानते हो कि कंपनी अपना एक अलग विधिक व्यक्तित्व धारण करती है और अपने इस कार्य के लिए किसी को नियोजित की जो हस्ताक्षर करता है, तो इसके लिए वह हस्ताक्षरकर्ता लाइबल नहीं होगा। अगर वह चेक बाउंस हो जाता है धारा 138 में, तो परिवादी जो परिवाद दाखिल किया है उसको धारा 143 से अंतरिम प्रतिकर दिलाएगी। आप जानते हो कि एनआईए एक्ट की धारा 27 जो यह कहती है कि यदि कोई व्यक्ति दूसरे के माध्यम से कार्य कराता है, यह माना जाता है कि वह स्वयं कार्य किया है। और इस पर एक लैटिन मैक्सिम भी है जो कहती है क्यू फैसिट पर एनियम फैसिट पर सी, जो दूसरे के माध्यम से कार्य कराता है ऐसा माना जाता है, लॉ के नजर में यह माना जाएगा कि वह व्यक्ति स्वयं ही काम किया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि भले ही वह ड्रावर प्राधिकृत हस्ताक्षर करता है, लेकिन अंतरिम प्रतिकर जो देने के लिए उत्तरदायी ठहराया जाएगा वह कंपनी ही होगी, कंपनी ही अंतरिम प्रतिकर उस परिवादकर्ता को देगा। तो यह एक इंपॉर्टेंट जजमेंट है आपके जुडिशरी के लिए। अगर आप एनआईए का पेपर दे रहे हो, जहां आपके प्रारंभिक परीक्षा में एनआईए सब्जेक्ट है, वहां यह केस पूछा जा सकता है कि यह केस किस धारा से संबंधित है। और अगर एनआईए आप मेंस में लिख रहे हो, जैसे बिहार में मेंस में लिख रहे हो, तो अगर धारा 138 पर आप लिख रहे हो, क्वेश्चन पूछा गया, तो आप इस केस को मेंशन कर सकते हो। धारा 143 ए के तहत इसको बता सकते हो कि जो ड्रावर है, अगर कंपनी द्वारा प्राधिकृत हस्ताक्षर करता है, वह प्रतिकर के लिए उत्तरदायी नहीं होगा, बल्कि वह कंपनी स्वयं उत्तरदायी होगी। तो इसी इंफॉर्मेशन को देने के लिए मैं प्रेजेंट हुआ था। धन्यवाद।